शिकारी और शिर की कहानी तयाग और समझदारी की सिक एक बार की बात है एक जंगल में एक शिकारी और एक शिर रहते हैं शिकारी जंगल में शिकार करके अपना जीवन यापन करता था जबकि शेर जंग कर दा जाता और जंगर के समे जान वर उससे डड़ते थे शिकारी पहुत चलाग और तेज था और उसने कहीं बड़े जांगरों का शिकार किया था एक दिन शिकारी ने जंगर में शेर को दिखा वे शेर को मानने की योजना बनाने लगा ताकि उसे बहतरीन की नाम मिल सके शिकारी ने एक बड़ा जाल बिचाया और शेर की आने का इंतजार करने लगा कुछ समय बाद शेर वहां से पुसरा और जाल में फस गया शेर ने बहुत कोशिश की लेकिन वे चाल से बहार नहीं निकल सका शिकारी पुश हो गया और सोचने लगा कि अब वे असानी से शेर को मार देगा जब शिकारी शेर को मारने के लिए आगे बड़ा तबी शेर ने शिकारी से कहा तुम मुझे मारने से पहले एक बार सुचो, मैं तुम्हारा फूल नुकसान नहीं कर रहा हूँ, अगर तुम्हें मुझे चोड़ दोगे, तो मैं तुम्हें जीवन पर याद रखूँगा, और तुम्हारी मदद करूँगा, शिक्तारी ने शेर की बात पर सुचा, और कहा, तुम जंगल के सबसे ताकतवन जानवर हो, लेकिन मुझे तुम्हारी मदद की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हें मार कर अपनी ताकत साबित करूँगा, शिक्ति का इस्तमार दूसरों के मदद के लिए करना चाहिए, ना कि उन्हें नुकसान पहुँचाने के लिए, अगर तुम मुझे चोड़ूगे, तो ये तुम्हारी में भी अच्चा होगा, शिक्तारी के मन में शेर की बात गड़ गड़ गे, उसने सोचा कि अगर वे शेर को चोड़ देगा, तो शेर उसकी जान भी बचा सकता है, शिक्तारी ने आकिरकार शेर को जान से मुख कर दिय और कहा, में तुम्हारी बात समझ गया हूँ, अब मैं जान भरो का शिकार नहीं करूँगा, शेर ने शिकारी की समझदारी की सरहाना की और कहा, तुमने आज दया दिखाई है, और मैं तुम्हारी इस दया को कभी नहीं बुलूँगा उस दिन के पार शिखारी ने शिकार करना छोड़ दिया और जंगल के जानवरों के साथ शांती पूल जीवन बिताने लगा श्रेन ने भी शिखारी का सम्मान किया और हमेशा उसकी रक्षा की कहानी सेसी, दया और समझदारी हमेशा शक्ती से अधिक बहत्तों होती है किसी को शमा करना और दया दिखाना सबसे बड़ी दाखत होती है दोस्तों अगरी वीडियो चलेगे प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें तैंक्यों पर वाच्चिंग